Hello everyone, welcome back to your KIDS HEAVEN PUBLIC SCHOOL online classes. Dear students, ये आपकी हिंदी क्लास है और आज की हिंदी क्लास में हम आपकी जो हिंदी व्याकरण नामक पुस्तक है उसमें संकलित कक्षा पाँच पाठ सात कारक, ठीक है, आज जो है हम कारक के बारे में जानेंगे कि कारक किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं कारक। देखो यहाँ पे इसको देख लेते हैं। देखो उदाहरण दिए गए हैं आपकी किताब में, इसको देखेंगे कि धोबी ने कपड़े धोए और भिखारी को भीख दो और डाल पर पक्षी बैठे हैं। यहाँ पे देखो इन्होंने इसको जो है हाईलाइट किया है ने को पर। तो ऊपर लिखे जो वाक्य हैं रेखांकित शब्दों को यदि ना लिखा जाए तो वाक्य अधूरे प्रतीत होते हैं। अगर ये शब्द ना लगे कि देखो फिर क्या हो जाएगा कि इसको हटा दीजिए आप, तीन ये जो शब्द है ये दिए गए हैं इनको हटा दीजिए, क्या हो जाएगा, धोबी कपड़े धोए, भिखारी भीख दो, डाल पक्षी बैठे हैं, तो क्या हो जाएगा, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, यानी कि हम जो है अच्छे से इसको समझ भी नहीं पाएँगे और जो है वाक्य जो है आपके अधूरे लगेंगे, यानी कि आधे लगेंगे। अब आगे देख लीजिए तो इसको ये सभी जो संज्ञा शब्द हैं इनका संबंध किससे होता है, वाक्य की क्रिया से और अन्य शब्दों जो हैं उससे बताते हैं। ये शब्द क्या कहलाते हैं हमारे, परसर्ग या विभक्ति चिन्ह। ये जो होते हैं विभक्ति चिन्ह कहलाते हैं हमारे। अब देखो कि माँ की साड़ी सुंदर है। दूसरा उदाहरण, जिया ने पेंसिल से चित्र बनाया। इसमें जो हाईलाइट शब्द हैं उनको देखेंगे। जाह्नवी को खिलौना दो, माँ बच्चों के लिए उपहार लाई। ठीक है, तो इसमें जो कोई ये शब्द दिए गए हैं आपके की, को, ने, से, के लिए, तो ये सब क्या है, परसर्ग या विभक्ति चिन्ह। आगे देख लेते हैं कि इन वाक्यों में रेखांकित शब्दों के रूप से उनका संबंध जो है वाक्य के अन्य शब्दों से पता चलता है। तो जो इनका संबंध है अन्य वाक्यों से पता चलता है कि माँ की साड़ी है ना, जाह्नवी को खिलौना दो, जिया ने पेंसिल से चित्र बनाया, किससे बनाया, पेंसिल से, किसने, जिया ने। माँ बच्चों के लिए, किसके लिए, बच्चों के लिए उपहार लाई। तो ये जो है उनका संबंध जो है वाक्य के अन्य शब्दों से जो है उनका जो संबंध होता है वह हमें पता चलता है। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य में आए अन्य शब्दों से जाना जाए। ठीक है, जो वाक्य में आ रहे हैं उनका जो संबंध है वो अन्य शब्दों से जाना जाए उसे कारक कहते हैं। जो चिन्ह शब्द को बताते हैं उसे विभक्ति चिन्ह कहते हैं।
को ये जो है इसकी कारक की परिभाषा है कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य में आए अन्य शब्दों से जाना जाए उसे कारक कहते हैं। जैसे कि आपने इसमें देखा कि माँ बच्चों के लिए उपहार लाई, किसके लिए लाई? बच्चों के लिए। जिया ने पेंसिल से चित्र बनाया, किससे बनाया? पेंसिल से, ठीक है। तो इससे जो है इसके संबंध का पता चल रहा है, तो ये जो है कारक है। और जो चिन्ह शब्द को बताते हैं उसे क्या कहते हैं? विभक्ति चिन्ह कहते हैं। आगे देख लेते हैं कारक के भेद। कारक के आठ भेद होते हैं, ठीक है। कितने भेद होते हैं? आठ। कि कारक के आठ भेद होते हैं, प्रत्येक कारक का विभक्ति चिन्ह भी होता है। जैसे कौन कौन से कारक होते हैं हमारे? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। तो इसके जो है कर्ता ने, इसके विभक्ति चिन्ह क्या हो जाएगा? कर्ता ने कर्म को कर्ण से, संप्रदान को के लिए, अपादान से। देखो इसमें भी यहाँ पे भी को वो आया है से, करण है ना, करण से, और यहाँ पे भी आया अपादान से, अलग होना। लेकिन यहाँ पे किसके अर्थ में आया है? अपादान का अर्थ होता है अलग होने के लिए, जब कोई चीज़ किसी चीज़ से अलग होती है। जैसे कि जो फल है पेड़ पेड़ से अलग हो रहा है कि पेड़ से पत्ते गिरते हैं या पेड़ से फल गिरते हैं, जो गंगा है हिमालय से निकलती है, या फिर जो जो किसी अपनी चीज़ को छोड़ करके मतलब उससे अलग होता है, कोई गांव से अलग हो रहा है या पेड़ से अलग हो रहा है, या फिर जो है जैसे गंगा हिमालय से अलग हो रही है, तो इस तरीके से इसमें अलग होने के अर्थ में जो है अपादान कारक का प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही संबंध, संबंध बताते हैं कि राम का भाई, राधा की बहन, है ना, तो यह है राम का की के, ये जो है संबंध कारण जो कारक होता है उसमें जो है विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ऐसे अधिकरण, अधिकरण में में और पर, ठीक है, ये शब्द आएंगे। ऐसे संबोधन, देखो संबोधन सूचक चिन्ह भी लग रहा है इसमें, हे, अरे, ये जो शब्द होते हैं किसी को संबोधित करते हुए हम बुलाते हैं, ये हमारे संबंध कारक में, संबोधन कारक में आते हैं, ठीक है। तो जो है शुरू करते हैं। सबसे पहले कर्ता कारक देख लेते हैं कि कर्ता कारक कहते किसे हैं। इसमें जो है कर्ता जो काम करने वाला होता है, सबसे पहले जान लीजिए कर्ता किसे कहते हैं कि काम को करने वाले को कर्ता कारक कहते हैं, जो कार्य को कर रहा है। जैसे कि रमेश ने पौधा लगाया, किसने लगाया पौधा? प्रश्न करें आप कि किसने लगाया पौधा? रमेश ने। तो यहाँ पे जो है कर्ता कौन है? रमेश। तो यह हो गया आपका कि रमेश ने पौधा लगाया, तो ये आपका जो है कर्ता कारक हो गया। फिर देखो अगला कि कुम्हार ने घड़ा बनाया, किसने बनाया घड़ा? कुम्हार ने। तो यहाँ पे जो है ये आपका कर्ता कारक हो गया, जो कार्य को करने वाला है। यहाँ रमेश और कुम्हार काम कर रहे हैं और रमेश और कुम्हार में कर्ता कारक है। अब आगे देख लेते हैं कर्म कारक। कर्म कारक में जो कार्य हो रहा है, ठीक है, जैसे कि राकेश माँ को पत्र लिखता है। किसको लिखता है? माँ को। तो यहाँ पे जो क्या कार्य हो रहा है? पत्र लिखने का कार्य हो रहा है। तो ये जो है, ये कर्म कारक है। ऐसे ही पीती, राधा दूध पीती है। क्या पीती है? दूध। तो इसमें जो है आप क्या का प्रश्न करेंगे तो उत्तर में जो मिलेगा उसमें जो है आपका कर्म कारक होगा। अब देखो, राकेश माँ को पत्र लिखता है, क्या लिखता है? पत्र। तो राधा दूध पीती है, क्या पीती है? दूध। तो ये जो है आपके शब्द क्या है? ये सारे जो है कर्म कारक है। इससे जो है कर्म का पता चल रहा है कि क्या काम हो रहा है। अब देख लीजिए आगे, इसमें यहाँ लिखे वाक्यों में क्रिया का प्रभाव पत्र और दूध पर हो रहा है। किस पर हो रहा है? जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है। क्रिया का प्रभाव किस पर हो रहा है? पत्र पर और दूध पर। ठीक है, तो ये इसमें जो है इन शब्दों में आपका कर्म कारक है। उसके बिना क्रिया पूरी नहीं हो सकती थी। अगर ये दोनों चीज़ ना होती, दूध ना होता, पत्र ना होती, तो जो है क्रिया पूरी नहीं हो सकती थी। अतः हम कह सकते हैं कि जिस वस्तु या व्यक्ति पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे जो है कर्म कारक कहते हैं। अब आगे देख लेते हैं करण कारक। करण कारक क्या होता है कि यहाँ गेंद से तथा जो है कलम से काम हो रहा है। करण हुआ है कोई भी जो काम होता है किसी भी चीज़ से, जैसे राम चाकू से जो है सेब काटता है, या फिर जो है बच्चे गेंद से खेलते हैं, या फिर जो है अमित कलम से लिख रहा है, यहाँ पर देख लीजिए आप बच्चे गेंद से खेल रहे हैं। तो जो साधन होता है जिसके द्वारा कोई कार्य किया जाता है वहाँ पे क्या होता है, हमारा करण कारक होता है। जैसे कि देख लीजिए कि जिस साधन से क्रिया हो उसे करण कारक कहते हैं। जैसे राधा ने चाकू से सेब काटा, या फिर राम ने जो है आ, आ, गेंद से बच्चों को खिलाया। तो इस तरीके के जो भी हैं, मतलब जो भी किसी चीज़ के द्वारा जो भी कार्य हो रहा है जिस भी साधन से, वहाँ पे हमारा जो है करण कारक होता है। अब आगे देख लेते हैं संप्रदान कारक। ठीक है, संप्रदान कारक में जिसके लिए काम किया जाता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं, कि जिसके लिए हम कोई भी कार्य कर रहे हैं। जैसे माँ को सब्जी दो, दादाजी के लिए पानी लाओ। यहाँ दादाजी और माँ के लिए जो है काम किया जा रहा है, इसलिए जो संप्रदान कारक किसमें होगा, माँ में और दादाजी में। देखो इसके विभक्ति चिन्ह क्या होते हैं कि कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए। देखो यहाँ पे आपको विभक्ति चिन्ह मिलेगा कि को के लिए, माँ को और जो है के लिए, ये जो आपके विभक्ति चिन्ह है। तो इससे आप पता चला सकते हैं कि इसमें जो है आपका संप्रदान कारक है। अब आगे देख लेते हैं आपादान कारक।
यहाँ चाकू से तथा पेड़ से फल एवं पत्ते अलग हो रहे हैं। मैंने बताया था आपको कि जो अपादान कारक होता है उसमें चीज़ें जो हैं अलग होंगी। जैसे राखी ने चाकू से सेब काटा, ठीक है, तो चाकू था जब सेब काटा तो दोनों जो है टच में थे, लेकिन वो उससे अलग हो गया। देखो तो यहाँ पे क्या है आपका अपादान कारक। पेड़ से पत्ते गिरे, अब ये देखो पेड़ पे थे पत्ते नीचे गिर गए हैं, तो ये चीज़ अलग हो रही है, तो इसलिए यहाँ पे कौन सा है आपका अपादान कारक है। ऐसे ही हिमालय से गंगा निकलती है, फिर जो है राम जो है गांव से अलग हो रहा है, शहर जा रहा है, तो इस तरीके से जो है इसमें भी आपका अपादान कारक होगा। जब कोई चीज़ किसी चीज़ से अलग होती है तो वहाँ पर आपका अपादान कारक होता है। जैसे संज्ञा का वह रूप जिसके जिसके किसी वस्तु आदि के अलग होना पता चलता है, वहाँ पर आपका अपादान कारक होता है। अब देख लीजिए संबंध कारक। संबंध कारक क्या होता है? यहाँ श्याम की तथा मेरी में चिट्ठी एवं कुर्सी का पता चलता है। देखो ये उदाहरण दिए गए हैं कि यह श्याम की चिट्ठी है, यह मेरी कुर्सी है, तो इससे आपको संबंध पता चल रहा है। इसमें जो शब्द है कि मेरी और श्याम की, किसकी है चिट्ठी? श्याम की। कुर्सी किसकी है? मेरी है। तो इसमें जो है कुर्सी का संबंध किससे है? इस बच्चे से, और यहाँ पे जो है चिट्ठी का संबंध श्याम से। तो ये जो क्या है संबंध कारक, इसमें जो है आपको संबंध बताया जा रहा है कि जैसे कि संज्ञा या सर्वनाम का ऐसा रूप जिससे किसी वस्तु या व्यक्ति का एक दूसरे व्यक्ति या वस्तु से संबंध पता चले कि क्या रिश्ता है उसका, है ना, वह संबंध कारक होता है। जैसे कि यह मेरी कुर्सी है, किसकी कुर्सी है, उसका संबंध किससे है कुर्सी का? मुझसे। ऐसे ही यह श्याम की चिट्ठी है, तो चिट्ठी का संबंध किससे है? श्याम से। तो यहाँ पे जो है आपका संबंध कारक है। अब देखो आगे देख लेते हैं अधिकरण कारक। अधिकरण कारक क्या होता है कि जहाँ पर संज्ञा का ऐसा रूप जिससे क्रिया होने का स्थान या आधार का पता चले, वहाँ अधिकरण कारक होता है। अधिकरण का अर्थ क्या होता है? आधार। जो आधार है, कोई भी कार्य हो रहा है उसके जो है स्थान का या आधार का जहाँ पता चले वहाँ पर अधिकरण कारक होता है। जैसे कि उमा कमरे में तथा कौवा जो है पेड़ पर, यहाँ पे देखो उमा कमरे में सो रहा है, कहाँ सो रही है? आधार क्या है, स्थान क्या है? कमरा। ऐसे ही कौवा पेड़ पर बैठा है, तो उसका आधार क्या है बैठने का? पेड़। तो यहाँ पे जो है क्या है आपका अधिकरण कारक है। तो उमा कमरे में तथा कौवा जो है पेड़ पर से जो है क्रिया होने के साथ का पता चलता है। तो इसमें जो है आपको किसका पता चल रहा है? अधिकरण का पता चल रहा है कि यहाँ जो है उमा कमरे में सो रही है, कहाँ सो रही है? कमरे में, और जो है कौवा पेड़ पर बैठा है। तो ये जो है यहाँ पे क्या है आपका अधिकरण कारक है। अब आगे देख लेते हैं कि संज्ञा का वह ऐसा रूप जिससे क्रिया होने का स्थान या आधार का पता चले, वहाँ अधिकरण कारक होता है। अधिकरण का अर्थ होता है आधार।
अब आगे देख लेते हैं कि संबोधन कारक। संबोधन कारक क्या होता है? अब देखो, इसमें संबोधन क्या होता है? जब किसी को बुलाते हैं, आवाज़ लगाते हैं तो संबोधित करते हुए किसी को बुलाते हैं। देखो, इन्होंने बुलाया, अरे बेटा, हे साधु। तो यहाँ पे देखो, ये जो है संबंध, संबोधन सूचक जो है चिन्ह भी लगा हुआ है तो इसमें जो है आसानी से आप पहचान भी सकते हैं। तो देखो, इन्होंने संबोधित करते हुए बुलाया है कि अरे बेटा इधर आओ, खाना खाओ। फिर देखो कि हे साधु प्रणाम आइए, ठीक है, ये इनको बुला रहा है साधु को तो यहाँ पे क्या है आपका संबोधन कारक है कि हे साधु तथा अरे बेटा से पता चलता है कि बेटा साधु को बुलाया एवं प्रणाम किया जा रहा है। यहाँ पे जो है देखो बेटे को बुलाया, साधु को भी बुलाया और फिर उसके बाद में प्रणाम कर रहे हैं। तो संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से बुलाने या पुकारने का बोध हो, वहाँ पर जो है संबोधन कारक, उसे जो है क्या कहते हैं, संबोधन कारक कहते हैं। तो बेटा ये जो है आपके आठ कारक हैं और इनकी परिभाषा है, इसको जो है आप पढ़ेंगे। आज इतना ही। Okay, thank you everyone for today.